Hi dear friends, welcome back to my channel और आज मैं आप लोगो को कुछ craft बनाना सिखाने वाली हूँ तो let's get started friends यहाँ पर मैंने एक waste box लिया है जो मेरे kitchen में यूँ ही पड़ा हुआ था salt and pepper का डबबा है वहाँ पर मैं acrylic paint से painting कर रही हूँ उसके उपर यह मैंने blue color का shade select किया है यह मैं एक kitchen item बनाने वाली हूँ kitchen home decor type का बोल सकते हैं इसको और मैं यहाँ पर आपको बता दू कि यह जो acrylic paint होता है एक fast dying paint होता है जो कि pigment suspended से बनावा होता है जिसमें acrylic polymer emulsion का use किया हुआ है और यह acrylic paints जो है यह water soluble है but they sometimes become water resistant जब यह पूरी तरह से सूख जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यह spoon पर ऐसा paint किया है यह मैंने unused fork जो हमें hotels रगरा में मिलते हैं खाना order करने पर मिलते हैं वो मेरे पास पढ़े वे थे 2-3 वो मैंने use किया है दो यह मैंने fevicol से इसको चिपकाया है और यह मैंने अपनी बेटी के खिलोने के सेट से एक छोटा सा करहाई लिया है जो उसके लिए भी waste product है वो नहीं खिलती है इससे इसे भी मैं गम से चिपकार्यों इसके उपर यह symbol दिखा रहा है कि food is being cooked यह भी मेरी बेटी के जग का एक portion है इसे मैंने acrylic paint से color कर दिया है और अभी मैं इसे gum से चिपका रही हूं इसके उपर इस तरी के साब देख सकते हैं यह waste product जो मेरे घर में पढ़ा हुआ था उससे मैंने एक ऐसी खुबसूरत सा kitchen decor बनाया है एक छोटा था thermocall का portion पढ़ावा था उसे भी मैंने decorate कर दिया है paint से और इस तरह से gum से चिपका दिया इसे और यह देखी बनने के बाद यह ऐसा लग रहा है और आभी मैं इस color से pink color से इसके उपर लिखने वाली हूं कोट मम्मी दा धाबा ओपन 24 x 7 कर दोटो प्से लिए कर दो दोटो कर दो दोटो और यह बनने के बाद आप देख सकते हैं यह ऐसा दिख रहा है इसे मैं अपने किचेन शेल्फ पे सजा के रखने वाली हूँ तो friends अगर आपको भी अच्छा लगे आप भी इस टाइप से waste material से कुछ useful सा बना सकते हैं home decor items बना सकते हैं तो आज तक के लिए इतना ही friends अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe my channel bye bye friends, tata, good night